कोरोना यानी कोविड 19 के खिलाफ पूरे देश के साथ साथ मध्य प्रदेश भी जंग लड़ रहा है। लेकिन मध्य प्रदेश की जंग की तैयारियों को लेकर अब सवाल खड़े होना शुरू हो गए हैं। उसकी यह वजह है कि मध्य प्रदेश से लगातार विशेष विमान सैंपल लेकर कभी पुणे तो कभी दिल्ली की ओर जा रहे हैं। ऐसे में सवाल उठना लाजमी है कि शिवराज सिंह चौहान जिस मध्य प्रदेश को स्वर्णिम मध्य प्रदेश होने का दावा करते थे, क्या उसकी स्वास्थ्य सेवाएँ ऐसी हैं कि हमें सैंपल पुणे और दिल्ली भेजने पड़ रहे हैं? ये सवाल के साथ साथ आंकड़े भी सामने आ रहे हैं। बात अगर हम आदिवासी बहुल झाबुआ ज़िले की करें तो झाबुआ ज़िले में बीते सात, आठ, नौ और दस अप्रैल को जो सैंपल इंदौर भेजे गए थे, उनके नतीजे आज चौदह अप्रैल तक भी नहीं मिले हैं। हालाँकि 11 अप्रैल को जो 108 सैंपल भोपाल भेजे गए थे, उनमें से 79 सैंपल प्राप्त हो गए हैं, जिनमें से चौहत्तर नेगेटिव हैं और पाँच सैंपल बेनतीजा निकले हैं। ये आंकड़े साबित करते हैं कि इंदौर जहाँ सबसे ज़्यादा कोरोना का इफ़ेक्ट है, वहाँ पर भी सरकार के पास टेस्ट की पर्याप्त व्यवस्था नहीं है। भले ही शिवराज सिंह चौहान ये दावा करें कि उनकी सरकार काफ़ी गंभीर है तथा उन्होंने अपने स्वास्थ्य की क्षमताओं को काफ़ी बढ़ाया है, लेकिन आंकड़े साबित करते हैं। आप सोचिए कि अगर सात और आठ तारीख के सैंपल में कोई पॉजिटिव होगा, उसके नतीजे अगर हमें पंद्रह अप्रैल तक भी नहीं मिल रहे हैं, तो कैसे आप ट्रेवल हिस्ट्री पता करेंगे और कैसे उसका इलाज कर सकेंगे, और वो शख्स किस किस को कोरोना फैला सकता है, इसकी ज़िम्मेदारी कौन लेगा? ये तमाम ऐसे सवाल हैं जो स्वर्णिम मध्य प्रदेश के दावे के साथ खड़े हो रहे हैं। फिलहाल मसला सियासत का नहीं है, लेकिन जिस तरीके से विमान मध्य प्रदेश से बाहर जा रहे हैं, जिस तरीके से सैंपलों में देरी हो रही है, उससे साफ जाहिर लगता है कि मध्य प्रदेश सरकार के पास संसाधन कम है और अगर संसाधन है भी तो उनकी प्राथमिकता रेड जोन और ऑरेंज जोन है, न कि झाबुआ अलीराजपुर जैसे ग्रीन जोन।